माध्यमिक शिक्षा परिषद यूपी बोर्ड की शुचितापूर्ण तरीके से परीक्षा कराने की रणनीति पहले दिन से कारगर हो गई। गुरुवार को हाई स्कूल एवं इंटर की परीक्षा में करीब 3.25 लाख से अधिक परीक्षार्थी परीक्षा केंद्रों तक नहीं पहुंचे। प्रदेश भर में सोशल मीडिया पर नजर रखे जाने की वजह से भी नकलचियों में भय व्याप्त रहा। हिंदी की परीक्षा में नकल कराने का प्रयास करने वाले 7 मुन्ना भाई भी पकड़े गए। एक केंद्र व्यवस्थापक के खिलाफ प्राथमिकी दर्ज कराई गई है। परीक्षा केंद्रों पर निगहबानी की वजह से 5 नकलची भी पकड़े गए हैं। बोर्ड मुख्यालय एवं लखनऊ के कंट्रोल रूम से सीसीटीवी कैमरे के माध्यम से परीक्षा के दौरान एक टीम परीक्षा केंद्रों पर नजर रखे रही। जहां भी कुछ गड़बड़ी दिखी उस केंद्रों को चेतावनी भी दी गई। यूपी बोर्ड ने इस वर्ष की परीक्षा में और सख्त कदम उठाए हैं। इसका नतीजा आज पहले दिन ही परीक्षा में देखने को मिला। प्रथम पाली में हाई स्कूल हिंदी एवं प्रारंभिक हिंदी की परीक्षा 8273 केंद्रों पर एवं इंटर सैन्य विज्ञान की परीक्षा 244 केंद्रों पर आयोजित हुई। हाई स्कूल में 29,38,663 तथा इंटर में 5123 परीक्षार्थी सम्मिलित होना था। द्वितीय पाली में इंटर हिंदी एवं सामान्य हिंदी की परीक्षा 8232 केंद्रों पर हुई। हाई स्कूल में वाणिज्य की परीक्षा 1619 सेंटरों पर हुई। इंटर में 24,29,278 तथा हाई स्कूल में 38,437 परीक्षार्थी सम्मिलित होना था। पर हाई स्कूल में कुल 2,03,299 एवं इंटर में 1,30,242 परीक्षार्थी अनुपस्थित रहे। बोर्ड सचिव दिव्यकांत शुक्ला ने बताया कि हाई स्कूल एवं इंटर में कुल 3,33,541 परीक्षार्थी गैरहाजिर रहे। इसी प्रकार प्रथम पाली की परीक्षा में 7 छद्म परीक्षार्थी भी पकड़े गए। इनमें 4 देवरिया, 1 आजमगढ़, जौनपुर, अलीगढ़ का मुन्ना भाई है। एटा में एक केंद्र व्यवस्थापक के खिलाफ प्राथमिकी दर्ज कराई गई है। 5 बच्चे नकल करते भी पकड़े गए हैं। बोर्ड सचिव ने बताया कि प्रदेश के सभी केंद्रों की लगातार मॉनिटरिंग की जाती रही। गौरतलब है कि बोर्ड की परीक्षा 55 लाख से अधिक परीक्षार्थियों ने पंजीकरण कराया है। 8,000 से अधिक परीक्षा केंद्र बनाए गए हैं। 3 लाख से अधिक कक्ष निरीक्षक की तैनाती हुई है। सभी को QR code वाले I card दिए गए हैं। उत्तर पुस्तिका को भी QR code के दायरे में लाया गया है। परीक्षा में नकल रोकने के लिए STF, local खुफिया विभाग एवं पुलिस भी सक्रिय है। सचिव ने बताया कि शुक्रवार को 4,47,000 परीक्षार्थी एग्जाम में सम्मिलित होंगे। प्रथम पाली में हाई स्कूल पाली, अरबी, फारसी की परीक्षा 114 केंद्रों एवं इंटर में नागरिक शास्त्र की परीक्षा 7,362 केंद्रों पर होगी, जिसमें हाई स्कूल में 1,003 तथा इंटर में 3,71,938 परीक्षार्थी सम्मिलित होंगे। इसी प्रकार द्वितीय पाली हाई स्कूल में संगीत गायन 602 केंद्रों एवं इंटर की व्यावसायिक व कृषि वर्ग की परीक्षा 1812 केंद्रों पर होगी।
इनमें हाई स्कूल में 10,695 तथा इंटर में 63,865 परीक्षार्थी पंजीकृत हैं।